अस्सलाम दोस्तों, basic Airthmetic and word problem for BPS 5 to BPS 15 jobs. दोस्तों आज इस वीडियो में इंतहाई अहम सवालात हैं, इंशाअल्लाह ताला ये स्केल 5 और स्केल 15 के लिए सवालात ज़रूर लगेंगे। सवालात शुरू करने से पहले दोस्तों इस वीडियो पर 100 लाइक का टारगेट है, तो आप सब काबिल एहतराम दोस्तों दरख्वास्त इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि 100 लाइक का दोस्तों जो टारगेट है वो मुकम्मल हो जाए। तो यहाँ पर दोस्तों आ, अभी इस वीडियो में हम जो है वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, इंशाअल्लाह ताला ये सवालात ज़रूर आएंगे। तो ये सवालात सॉल्व करके दोस्तों सेम टू सेम आप लोगों को दोस्तों सवालात दिए जाएंगे आपकी प्रैक्टिस के लिए। आप जो है उस सवाल को सॉल्व करके जो जवाब है दोस्तों वो कमेंट्स बॉक्स में शेयर करें ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों ने दुरुस्त सॉल्व किया या गलत। दुरुस्त जवाब आप दोस्तों आप लोगों के साथ शेयर किए जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट नंबर सवाल है, there were 50 students in class six, one rainy day, one upon five of them were absent, how many were present. ठीक है दोस्तों, यहाँ पर अभी टोटल स्टूडेंट्स दोस्तों कितने हैं क्लास में, टोटल स्टूडेंट यहाँ पर जो है टोटल स्टूडेंट क्लास में 50 हैं। ठीक है दोस्तों, तो बरसात के दिन दोस्तों, बरसात के दिन दोस्तों रेनी डे कितने स्टूडेंट absent थे, वन अपॉन फाइव। ठीक है दोस्तों, माना absent कितने थे रेनी डे पर, वन अपॉन फाइव बच्चे absent थे। टोटल स्टूडेंट कितने दोस्तों, 50 स्टूडेंट्स। यहां पर इस सवाल में जो है हमें कहा जा रहा है कि how many were present, present दोस्तों स्टूडेंट की जो तादाद है वो मालूम करें। ठीक है दोस्तों, अभी MCQs में दोस्तों ये जो डेटा है आप लोगों को निकालना नहीं पड़ेगा। अगर आप डेटा निकालेंगे तो जो है आप लोगों का जो टाइम वेस्ट होगा। आप डायरेक्ट सॉल्व करें, किस तरीके से आप सॉल्व करेंगे तो अभी हमें पता है। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, हम देखेंगे कि absent दोस्तों कितने स्टूडेंट है। सबसे पहले हमें ये पता लगाना पड़ेगा कि absent कितने हैं, उसके बाद हम निकालेंगे present। तो absent निकालने के लिए आप दोस्तों, आप लोगों को दोस्तों क्या करना पड़ेगा, ये उठाएं वन अपॉन, अभी absent स्टूडेंट निकालने के लिए ये क्या है दोस्तों, वन अपॉन फाइव इंटू फिफ्टी करें। ठीक है दोस्तों, अभी हमें क्या करना पड़ेगा, इसके नीचे कुछ भी नहीं, मैथ के रूल में दोस्तों क्या एक है, 5 का टेबल एक बार, 50 को 5 का टेबल कितना बार लगेगा दोस्तों, दस बार। अभी टेबल नहीं लग रहा है, ऊपर वाले अमाउंट आपस में मल्टीप्लाई करेंगे। एक को मल्टीप्लाई करेंगे दस के साथ, जवाब किएगा दोस्तों दस। उसके बाद एक को मल्टीप्लाई करेंगे एक के साथ, हमारे पास जवाब आएगा एक। लेकिन नीचे वाला एक हमें लिखना नहीं है, जस्ट समझना है। तो अभी हमें यहाँ पर मालूम हो गया कि जो है दस बच्चे दोस्तों जो है absent हैं, फिफ्टी, 50 स्टूडेंट्स थे। तो अभी हमें present जो है कैसे निकालना पड़ेगा, हमें क्या करना पड़ेगा, 50 से, ठीक है, उसमें absent कितने दोस्तों, 10 है, ठीक है। अभी 50 से हम 10 माइनस करेंगे तो हमारे पास जवाब क्या आएगा दोस्तों, 40। क्या जवाब आएगा दोस्तों, 40। तो ये दोस्तों हो गया present, ठीक है। Present कितने स्टूडेंट है दोस्तों, 40 present स्टूडेंट है, ठीक है। तो 40 दोस्तों क्या है इसका दुरुस्त जवाब है। दोस्तों अगर ये सवाल आपको समझ में आ गया तो दर्जी सवाल आप अपने प्रैक्टिस के लिए सॉल्व करें। दुरुस्त जवाब आप दोस्तों कमेंट्स बॉक्स में जरूर शेयर करें। उसके बाद दोस्तों a lady used two upon five of sixty K G of wheat for making bread. एक औरत जो है two upon five of sixty जो है केजी गंदम का इस्तेमाल करती है ब्रेड बनाने के लिए। अगर वो लड़की, अगर वो औरत जो है एक दिन में दो बार डबल जो है आ, बनाए तो वो कितना आटा दोस्तों इस्तेमाल करेगी। इस सवाल का मतलब दोस्तों ये है, अभी एक दिन में जो है ये इस्तेमाल करती है two upon five upon sixty. अभी हमें सबसे पहले ये निकालना पड़ेगा कि एक दिन में कितना आटा जो है ये औरत इस्तेमाल करती है ब्रेड बनाने के लिए। अभी कैसे निकालेंगे, टू अपॉन फाइव ऑफ मतलब मल्टीप्लाई ये सिक्सटी, ठीक है। इसके नीचे कुछ भी नहीं है, मैथ के रूल में एक है, वो आप दें या ना दें फर्क कुछ भी नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा, टेबल लगाएंगे इस तरीके से। अभी पांच का टेबल एक बार लगा, इसके साथ अभी डिवाइड करेंगे। अब सिक्सटी को पांच का टेबल कितना बार लगेगा दोस्तों, पांच का टेबल छह को एक बार, एक इधर शिफ्ट करेंगे हो गया दस, दो बार लगेगा दस को, ठीक है दोस्तों। तो यहां पर जवाब हम, हमें क्या मिला, बारह, ठीक है। अभी क्या करेंगे, दो को मल्टीप्लाई करेंगे बारह के साथ, जवाब क्या आएगा दोस्तों, चौबीस आएगा। एक को मल्टीप्लाई करेंगे एक के साथ, तो नीचे वाला एक हमें लिखना नहीं है, जस्ट समझना है, ठीक है दोस्तों। एक दिन में, एक दिन में ये कितना आटा इस्तेमाल करती है, चौबीस के जी। ठीक है दोस्तों, अभी दोस्तों ये जो है हमें कहा जा रहा है कि if she makes bread twice a day, अगर एक दिन में जो है दो बार डबल बनाए तो वो कितना आटा इस्तेमाल करेगी। ठीक है, सेम तरीका है, चौबीस को उठाएंगे, दो के साथ हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो हमारे पास जवाब क्या आएगा दोस्तों, अड़तालीस केजी। ठीक है दोस्तों, तो दो दिन में कितना आटा इस्तेमाल करेगी दोस्तों, जो है अड़तालीस केजी। अड़तालीस केजी दोस्तों क्या है इसका दुरुस्त जवाब है। दोस्तों अगर ये सवाल आप लोगों को समझ में आ गया तो दर्जिल सवाल आप प्रैक्टिस के लिए सॉल्व करें इस तरीके इस तरीके से जो मैंने सॉल्व किया है। ठीक है दोस्तों, दुरुस्त जवाब जो इस कमेंट्स बॉक्स में शेयर करें ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों ने दुरुस्त जवाब जो निकाला या गलत। दुरुस्त जवाब आप दोस्तों आप लोगों के साथ शेयर किए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये सवाल फाइन सवाल था। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द हम एक और इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड करेंगे। जाने से पहले आप काबिल एहतराम दोस्तों दरख्वास्त इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और अगर आपने Sehrish यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि हर वीडियो अपलोड होने पर आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल सके। शुक्रिया दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।